जहीन चेस्टमटर की रन गर्स अंडर 14 की स्टाट होने जारी है दिनांग 18 दिसंबर 2022 इंटर डिस्टिक नेशनल अथलेटिक्स चेंपेंशिप के लिए एवेंट होरी है उज्जेन में आज दिनांग 12 से 14 जनवरी 2023 को पिहार पटना में इंटर डिस्टिक नेशनल अथलेटि एशुशन एवन कार्पोरेशन की सह्यूखित इवेंट इसकी छस्टमटर की दोड देखेंगे बलिकाओं की अब अ कि दोड़ स्टाट हो चुकी है अब देखेंज भूध न मेसे कौन फर्स आता है कौन तर्ड़ आता है इस इवेंट की अंदर एक बाली का दोड़री है का इवेंट में आप कई बड़ दिखा चुका हूं इस्टेट लेवल पे भी पाडिसिपेट इसकी इवेंट और डिस्टिक लेवल सभी की अभी काविया शर्मा आपके सामने सेकंड पोजिशन पर चल रही है देखिए आप आप देखते हैं काविया शर्मा के आज भी यहां पर फर्स पोजिशन बाती है पीछे कनिश का पॉल और शेस्टमटर की यह इवेंट आदा राउंड पुरा हो गया डेट राउंड इसका लगाना है एक राउंड और बचा है देखते हैं अब यह बालिक आएं कितने समय मेरे इसको पुरा करती हैं काविया शर्मा आपके सामने आगे चलती भी देखें के रूपे एक आविया आगे सेकेंड बेकनिश का दोनों में डिस्टेंस दस मीटर के आदस से पंद्रा मीटर का इंटर इस्टिक नेशनल अथलेटिक चेंपेंशिप पतना भिहार के लिए चैनिस परदा यहां चैनीद बच्चे नेशनल अथलेट के लिए चैन उज्जन डिस्टिक एथलेटिक एसोशन एवन कार्पोरेशन के बच्चे यहां पर दोड़ रहे हैं इन में सचाइनीद बच्चों को हम पतना भिहार के लिए पहुचाएंगे अब देखते हैं यह रेस फिनिश होने वाली है काविया शर्मा कितना समय लेती ह फस्ट तो आही रही है हर इवेंट की तरह अंडर 14 में 600 मटर में लगातार वो फस्ट आती है आपको सामें दोड़ लगा रही है काविया और फिनिश करने वाली है बस यह फिनिशिंग लाइन के फास्ट और यह रेस को फिनिश का काविया ने इसके पीछे है कैनिश का पॉल यह कैनिश का पॉल और इसने रेस को फिनिश किया दोबाली का उने रेस फिनिश कर दिया है अब देखते है और बच्चे-बच्चे है इसके लिए देखिए दो छोटे दो तीन चार छोटे नननने बच्चे छोटे छोटे पाटिसिपेट कर रहे हैं वेरी गुड वेल डन बटा वेल डन बहुत अच्छे तिसरे स्थान बरे यह दो बच्चे और फिनिश कर रहे हैं रेस को बहुत अच्छे यह वालिका ने फिनिश किया बहुत अच्छे वेलड़न देखे एक बर फिनिश कर रहे हैं शेस्टमिटर की दौड अब देखिए दौड लगाई इन्होंने पर दौड लाट। कटाइम आया कावे शर्मा का पेलिग दो मिनिट दो सेकंड में 600 मिटर और कनिश्का का सेकंड पोजिशन दो बारा पैरी गुड वेल डन देखिए लड़की फिनिश करी एक और वेल डन रेस को पूरा किया वेल डन बेटा ठीक है दोस्तों और दिखाएंगा आपको इवेंट ओके जैहिन